हेलो, वेलकम टू ATS Tech Info, ATS Tech Info में आपका स्वागत है, आज हम देखेंगे कैसे MS Word में एक टेबूल बनाते हैं और टेबूल में कैसे फर्माटिंग हम कर सकते हैं, और भी बहुती सहज उपाय में कुछ ट्रिक सिखेंगे, और इस वीडियो को लास्तर कम्प्लिटली देखिए और आपको अगर अच्छा लगेगा, तो इसको लाइक किजिए, और अगर आप हमारे चैनल में नहीं हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल ATS Tech Info, लेट स्टार्ट आवर वीडियो पहले हम देखेंगे MSWARD कैसे स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट उसके बाद यहाँ पर MSWARD है, और उसके बाद MSWARD में हम कैसे टेबूल बनाएंगे, अगर आप यहाँ पर एक टेबूल बनाना चाहते हैं तो आपको insert में जाना चाहिए, उसके बाद यह table option है, यहां पर हम insert table में जाके कर सकते हैं और यहां पर भी है सहज उपाय में हम कर सकते हैं यहां पर row column जितना भी row आपको चाहिए यह देखिए यह सब one row है यह दो रो है यह तीन रो है और column 10 into यहां पर दिखाई दे रहा है यहां पर देखिए यहां पर दिखाई दे रहा है 10 into 3 इसका मतलब है 10 columns and 3 rows यहां पर अगर हम इसको oscillate करेंगे यह 9 into 6 9 columns and 6 rows यहां पर click करेंगे तो यह हो गया अगर हम एसा करना नहीं चाहते हैं तो एक और उपाय है यहां पर insert क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर click करेंगे यहां पर insert क्लिक करके table table के बाद अगर हम insert table में जाएंगे यहां पर एक window दिखाए देगा यहां पर table size आपको mention करना चाहिए number of columns number of rows by default it will show 5 यह 5 दिखाए दे रहा है अगर आपको चाहिए 7 तो यहां पर op आरो में दो बार क्लिक किजिए 7 हो गया अगर row आपको चाहिए 10 row चाहिए तो यहां पर 2 है तो 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और यहां पर ok क्लिक किजिए देखिए यह एक नया table आ गया है यहां पर देखिए 10 row है यह एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस row है और 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 row चाहिए हो गया अभी हम देखेंगे कैसे इसका यह जो column है यहां पर हम serial नमल लिखना चाहते हैं तो serial number क्या है? serial number यहां पर यह तो छोटा वाला चाहिए इसको कैसे कम करेंगे यहां पर, यहां पर click करेंगे उसके बाद यहां पर इसको drag करके यहां पर ले जाएंगे देखिए यह छोटा हो गया अगर यह name है, name, name of the student अगर यह बड़ा चाहिए तो हम बड़ा कर सकते हैं, यहां पर प्रेस करके यहां पर छोटा होगा, यहां पर लाने से बड़ा होगा, देखिए बड़ा होगा है, अगर आप यह दो जो cell है, इस cell को अगर आप select करके merge करना चाहते हैं, तो first select किजिए, उसके बाद right click किजिए, right click करके merge cell है, यहां पर एक option है, merge cell, merge cell में click करने से यह दो merge हो गया, अगर आपको उल्टा चाहिए, मतलब आपको merge नहीं करना है, split करना है, तो कैसे करेंगे, यहां पर सिखेंगे, कैसे यह जो cell है, इसको split करेंगे, split का मतलब है, दो भाग में divide करेंगे, यहां तीन भाग में divide करेंगे, यहां पर right click किजिए, उसके बाद split the cell, यहां पर हम अगर दो कलम और एक row में convert करना चाहते हैं, तो यह है, और ok में click किजिए, हो गया, अगर आप तीन कलम और एक row चाहते हैं, तो right click किजिए, उसके बाद split cell, उसके बाद तीन कलम चाहिए, यह दो कलम है, यहां पर off our row प्रेस किजिए, एक बाद, तीन हो गया, उसके बाद, अभी हम देखेंगे, कैसे text direction change करते हैं, अगर यहां पर हम, हमको चाहिए, number of, number of students, और इसमें हमारा, जो number of student है, यह number of student में, only number लिखना चाहिए, तो क्या करेंगे, यहां पर, number करेंगे, और इस जो column है, इस column को हम, छोटा करना चाहते हैं, चोटा मतलब, यह जो width है, इस width को कम करना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, इस cell को, right click करेंगे, right click करके, यहां पर text direction, click करेंगे, text direction में, हम, text click करेंगे, यहां पर, यह तो normal text है, एसे भी कर सकते हैं, और एसे भी कर सकते हैं, यहां पर preview दिखाए दे रहा है, देखिए, यह से आएगा, यह text, okay click करते हैं, देखिए, number of student, direction is from this to this, अगर हम direction को change करना चाहते हैं, तो right click, text direction, यहां पर click करेंगे, उसके बाद, okay, ऐसे, बट, officially, हम, चूज करते हैं, यह जो direction है, हो गया, इसको select करके हम, इसका font भी change कर सकते हैं, और इसका color भी change कर सकते हैं, font का color, font का size, सब, जरूरत के मतावक, हम change कर सकते हैं, अभी देखेंगे, के से हम, इस में से, देखिए, यह cell है, यह cell को, अगर बड़ा करेंगे, छोटा करेंगे, हम तो जानते हैं, इस सब, जो table का, सब मैंने बताया, trick, इस trick को apply करके, आप बहुत ही सहज उपाय में काम कर सकते हैं, अभी देखेंगे, next trick क्या है, नया page open करेंगे, blank document, double click करेंगे, उसके बाद, अगर हम, कुछ randomly, कुछ line, paragraph, insert करना चाते हैं, हमने पहले भी बताया है, इस इकॉल टू, r, a, nd, और, bracket start, और, bracket end, यहां पर, by default, तीन पारगरप आ गया, और, अगर हम, यह जो line है, यह जो, एक first line है, second line, third line, fourth line, यह जो line है, इस line के अंदर, sentence के अंदर, जो gap है, इस gap को थोड़ा सा बढ़ा करना चाते हैं, तो, हम, कीबूर से भी, यह कर सकते हैं, त्रीक है, control plus two, प्रेस करेंगे, देखिए, यह, दो line का gap आ गया, अगर, हम, इसको deadline का gap करना चाते हैं, 1.5 line का gap करना चाते हैं, तो, control, और 5 को, प्रेस किजिए, यह, छोटा सा हो गया, deadline का line हो गया, अगर हम, पहले से, जैसे था, एक line का gap, एक line का gap करना चाते हैं, तो, control one करेंगे, यह, पर अगर हम, यह table में, अगर हम, एक row से, और सफरी, एक cell से, दूसरे cell में जाना चाते हैं, तो, प्रेस करके, हम जा सकते हैं अगर बैकवर्ड एक cell से इस cell से यह जो cell है इस cell से इस cell को जाना चाहते हैं तो shift प्रेस करके shift प्लस tap प्रेस करके बैकवर्ड जा सकते हैं यह एक trick है अगर फॉर्वर्ड जाना चाहते हैं तो tap प्रेस किजिए अगर बैकवार जाना चाहते हैं तो shift plus step अगर यह जो टेबूल है यह टेबूल को आप दो टेबूल में convert करना चाहते हैं कैसे करेंगे देखिए यह जो 6 line का टेबूल है 6 row का टेबूल है इसको 3 row 3 row का दो टेबूल करेंगे कैसे करेंगे यहां पर select करेंगे इसको यहां पर select किजिए उसके बाद alt plus shift और down arrow alt shift down arrow यहां पर हो गया alt shift down arrow प्रेस करने से यह देखिए यह पहला टेबूल एक आ गया और यह दूसरा टेबूल आ गया और पहले से आप जोड़ना चाहते हैं तो alt shift और यह जूड़ गया और अगर आप इस टेबूल में यह जो सेकेंड टेबूल है इसमें अगर आप रोड इन्सर्ट करना चाहते हैं तो आप जिए रों-इंसर्ट हो जाएगा जितना भी रोड चाहिए इन्सर्ट हो जाएगा और एक फर्मुला है और एक ट्रीक है यहां पर अगर चाहिए आपका एक नया रो इंसर्ट करना चाहते हैं तो रो के लास्ट में टेबूल के बाहर क्लिक किजिए उसके बाद एंटरप्रेस किजिए देखिए फिर से करके दिखाता हूं क्लिक आउटसाइड टेबूल और प्रेस एंथर देखिए यहां पर क्लिक किया और एंटरप्रेस किया यहां पर क्लिक किया और एंटरप्रेस किया यह तो हो गया रो इंसर्ट कैसे कॉलम इंसर्ट करेंगे यहां पर यह जो table है इसमें हमारा यहां पर हमने लिखा है a table यहां पर b लिखा है यहां पर d लिखा है यहां पर e लिखा है और यहां पर f लिखा है कैसे यहां पर a है b है c हमने नहीं लिखा है DE, यहाँ पर हम चाहते हैं, यह C होगा, और यह D, यह F होगा, that means, हम यहाँ पर एक insert करेंगे column, कैसे column insert करते हैं, यहाँ पर click किजिए, उसके बाद, right click किजिए, right click, insert, insert column, यहाँ से, एक column, हम insert करना चाहते हैं, insert column to the left hand side, अगर right hand side चाहिए, तो right hand side में click किजिए, यहाँ पर हम चाहते हैं, left hand side, then click on insert column to the left, देखे, यह एक insert हो गया column, हो, यहाँ पर हम C लेख सकते हैं, A, B, C, D, E, F, हो गया, फिर से करके दिखाता हूँ, अगर यहाँ पर F है, यहाँ पर H है, जी नहीं है, तो यहाँ पर click किजिए, उसके बाद, right click किजिए, insert column to the, यहाँ पर right चाहिए, column to the right, यहाँ पर right में आ गया, इसमें G प्रेस के दिखे, बहुत ही साज है, यह चलाए गया, row insert and column insert, यहाँ पर हम यह जो paragraph है, यहाँ पर, अगर हम एक साथ यह paragraph को select करना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, अगर paragraph को select करना चाहते हैं, तो simply हम यहाँ पर तीन बार click करेंगे, यह देखे, paragraph select हो गया, मैंने सिर्फ तीन बार, जल्दी जल्दी से तीन बार click किया, और इसको triple click कहते हैं, यह paragraph select हो गया, अगर हम एक sentence को, आप select करना चाहते हैं, तो click किजिए, और उसके बाद हम control plus mouse click, control में, control press करके, एक बाद click किजिए, और यह जो total sentence है, यह select हो गया, अगर हम एक word को select करना चाहते हैं, क्या करेंगे, इस word में, अगर picture को, यह जो picture है, when you create pictures, pictures को अगर select करना चाहते हैं, तो यहाँ पर double click किजिए, double click करने से यह picture जो word है, यह select हो गया, अगर यह diagram word है, इस diagram word को हम select करना चाहते हैं, तो double click किजिए, double click on the word, यह हो गया, select हो गया, ऐसे ही हम select कर सकते हैं, अगर mouse में करेंगे, तो हम एसे drag करके select कर सकते हैं, अगर keyboard में भी एक उपा है, एसे करेंगे, shift प्रेस करके, यह जो down arrow है, off arrow है, यह जो arrow की से, हम यह काम कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो अभी बताया है, यह बहुत ही easy process है, अगर यह select हो गया, और हम bold करना चाहते हैं, control भी हमने दिखाया था पहले वीडियो में, control प्लस, u, underline, यह सब हो गया, और यह color आ गया, और यह जो formatting है, इस formatting को अगर हम हटाना चाहते हैं, नहीं चाहते हैं, तो क्या करेंगे, यह जो total paragraph है, इसको select कर देंगे, select करने के बाद, क्या करेंगे, यह paragraph select करने के बाद, control प्रेस करेंगे, उसके बाद, space bar प्रेस करेंगे, देखिए, यह normal position को आ गया है, फिर से दिखाता हूं, control जेर प्रेस करेंगे, देखिए, control जेर मतलब undo, यह जो formatting है, यह जो line selected है, सरी, line सब जो है, underline है, और bold है, और यह जो color है, red color है, इसको normal करना चाहते हैं, तो total paragraph को select किजिए, triple click में, चिलेट हो गया, उसके बाद, control प्रेस करके, space bar को प्रेस करेंगे, देखिए, normal हो गया, और अगर, आप एक letter लिखना चाहते हैं, और letter में हम date mention करना चाहते हैं, यहाँ पर, हम date यहाँ पर insert करना चाहते हैं, कैसे date insert कर सकते हैं, insert में जाएगे, उसके बाद, यहाँ पर date and time में, date and time में क्लिक कीजिए, सिर्फ date करना चाहते हैं, तो यह option है, क्लिक कीजिए, उसके बाद ok, आ गया, और अगर time चाहते हैं, तो enter कीजिए, उसके बाद, यहाँ पर date and time में, फिर से, क्लिक कीजिए, उसके बाद time, यहाँ पर time भी mention है, time, click, हो गया, अगर keyboard से यह जो date and time इंसर्ट करना चाहते हैं, कैसे keyboard से कर सकते हैं, देखिए, यहाँ पर हम क्लिक कीजिए, उसके बाद, अगर date इंसर्ट करना चाहते हैं, तो alt shift plus d, alt shift plus d प्रेस करने से, यह देखिए, date आ गया, उसके बाद अगर आप time जानना चाहते हैं, current time, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए, उसके बाद time के लिए, वही फर्मुला, alt, shift, और time क्या, t है, t से time निकल दा है, उसके बाद alt shift प्रेस करके, यहाँ पर, देखिए, alt shift plus t, देखिए, time आ गया, alt shift plus t, time और alt shift plus d, इसको date के लिए, यह हो गया, उसके बाद अगर हम, अगर हम देखिएंगे, change case, change case कैसे करते हैं, change case मतलब, हम यह जो upper case, lower case है, lower case से upper case जाना चाहते हैं, क्या है, upper case, lower case क्या है, यह देखिए, यह जो first paragraph है, इस paragraph में, देखिए, यह सब छोटा letter लिखा है, और बड़ा letter, O बड़ा letter है, और I बड़ा letter है, यहाँ पर हम अगर इसको select करेंगे, और यहाँ पर कैसे mouse से करेंगे, यहाँ पर home tab में click किजिए, उसके बाद यहाँ पर एक है, यहाँ पर यह जो, यह जो सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट है, उसके पास में एक है, यहाँ पर change case लिखा है, यहाँ पर click किजिए, उसके बाद sentence case, यह sentence case तो है, यहाँ पर यह lower case है, सब letter lower हो गया, देखें, इसका जूम कर देते हैं, देखें, यहाँ पर जूम करके हम दिखाते हैं, देखें, यह फिर से दिखाते हैं, यहाँ पर यह sentence case है, sentence case में फास लेटर, capital and other letters are small, और यहाँ पर lower case में, all the letters are in lower case letter, that means, sub letter lower case letter में आ गया, छोटा letter आ गया, उसके बाद uppercase letter है, अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, capitalize each word, that means, each word का पहला letter capital हो जाएगा, देखें, यह on का o capital हो गया, d का t capital हो गया, sub word में एक एक letter, फास लेटर capital हो गया, उसके बाद next क्या है, यहाँ पर toggle case है, यहाँ पर toggle case में क्लिक करेंगे, तो देखें, यह जो फास लेटर small हो गया, और वाड का जो बाकी letter है, वो capital हो गया, यह तो कोई जागा में जरुवत नहीं होता है, देखें, यहाँ पर अगर आप keyboard से करना चाहते हैं, कैसे करेंगे, Ctrl Z, और उसके बाद keyboard से अगर यह काम करना चाहते हैं, तो select किजिए, triple click में, यहाँ पर तीन बार click किजिए, यह select हो गया, उसके बाद यह paragraph में, shift plus F3, देखें, shift F3 प्रेज करने से, यह sub-capital हो गया, shift F3 प्रेज करने से, यह sub-small हो गया, uppercase, lowercase और shift F3 में sentence case, यह sentence हो गया, यहाँ पर तीन case ही apply होगा, एक है uppercase, देखें, shift F3, देखें, uppercase हो गया, sub-letter, capital हो गया, और shift F3 में, lowercase letter, sub-letter, small हो गया, और shift F3 में यह sentence case ही, जेके case ही, बहुत ही easy process में हमने यह कर दिया, thank you for watching this video, and please subscribe my channel, and hit the bell icon, so that you have the latest update, and also like and share the video to your near and dear, thank you. कर दो